इधर रोहित शर्मा इंग्लैंड के खिलाफ तैयार कर रहे थे सबसे घातक प्लेइंग इलेवन। उधर सेमीफाइनल से पहले ही आ गई भारत के लिए बड़ी खुशखबरी, खुल गई रोहित शर्मा की किस्मत। रोहित कर रहे थे जिस चीज की मांग viratkohli भी बीसीसीआई और आईसीसी से लगा रहे थे गुहार, वो चीज हो गई पूरी। सेमीफाइनल से पहले ही हो गया खेल, अब इसलिए भारत ही जीतेगा वर्ल्ड कप। दो संयोग ने बना दिया गजब का माहौल, बना सेमीफाइनल खेले फाइनल खेल सकती है टीम इंडिया। वेस्टइंडीज से आई सबसे बड़ी खबर, अगर बारिश हुआ तो इस तरीके से निकलेगा रिजल्ट। 2022 के टी ट्वेंटी विश्व कप में टीम इंडिया को इंग्लैंड ने जो जख्म दिए थे उसके हिसाब की तैयारी rohitsharma कर रहे थे। किसी बीच एक ऐसी खबर सामने आ गई जिसको सुनने के बाद हर भारतीय फैंस खुशी से झूम उठा, जबकि rohitsharma को भी यकीन नहीं हुआ कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। आपको बता दें कि जिस चीज की मांग viratkohli, rohitsharma और यहां तक कि लाखों भारतीय टीम के चाहने वाले लंबे वक्त से कर रहे थे, वही बात अब आईसीसी ने मान ली है और टीम इंडिया को सेमीफाइनल के मुकाबले से पहले बड़ी खुशखबरी दे दी। भारत के लिए कौन सी खुशखबरी आई आपको बताते हैं, मगर पहले चर्चा कर लेते हैं भारत और इंग्लैंड के बीच सेमीफाइनल के मुकाबले पर जो बड़ी खबर आ रही है उस पर। जैसा कि आपको पता है कि भारत और इंग्लैंड के बीच होने वाला मुकाबला गुयाना के प्रोविडेंट स्टेडियम पर होगा, लेकिन मौजूदा समय में जो खबर मिल रही है उसके मुताबिक वहां पर जोरदार बारिश हो रही है। खबर के मुताबिक करीब 70% चांस है कि मैच वाले दिन बारिश होगी और अगर ऐसा होता है तो फिर मैच हो पाना मुश्किल होगा। आपने देखा होगा कि अफगानिस्तान के मैच के दौरान भी 3-4 बार बारिश ने खलल डाला, लेकिन इसके बावजूद पूरा मैच हुआ था। मगर यहां पर भारत और इंग्लैंड के बीच कहानी थोड़ी अलग सी है, क्योंकि इंग्लैंड और भारत के मुकाबले पर बारिश का साया है। माना जा रहा है कि बहुत मुश्किल है कि मुकाबला हो पाए। अब सवाल उठता है कि अगर बारिश होती है तो फिर इसका फायदा किस टीम को होगा और इसका नुकसान किसे होगा। बता दें कि नॉकआउट मुकाबलों में रिजर्व डे होता है। बारिश की वजह से अगर मैच एक दिन नहीं हो पाया तो वो अगले दिन खेला जाता है। लेकिन भारत और इंग्लैंड के बीच होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के दूसरे सेमीफाइनल के लिए रिजर्व डे नहीं है। दूसरे सेमीफाइनल और फाइनल में एक दिन का ही गैप है, इसी वजह से रिजर्व डे नहीं रखा गया। हालांकि पहले सेमीफाइनल के लिए रिजर्व डे है। ऐसे में अगर बारिश की वजह से भारत और इंग्लैंड का मैच रद्द हुआ तो भारत की किस्मत चमक जाएगी और टीम इंडिया ही फाइनल खेलेगी। नियम के अनुसार बारिश की वजह से मैच नहीं होता है तो सुपर एट में टॉप पर रहने वाली टीम फाइनल में खेलेगी। भारतीय टीम अपने ग्रुप में टॉप पर थी, जबकि इंग्लैंड दूसरे नंबर पर। लेकिन हर भारतीय फैंस यही चाह रहा है कि भारत और इंग्लैंड के बीच मुकाबला हो ताकि भारत 2022 की हार का बदला ले सके। जैसा कि आपको पता है कि इस बार भारतीय टीम बहुत बढ़िया प्रदर्शन कर रही है और मैच पर मैच जीत रही है। अभी तक टीम इंडिया नॉन स्टॉपेबल रही है, यानी कोई भी टीम भारत को हरा नहीं पाई है। भारत का आत्मविश्वास बहुत ज्यादा है, मगर इसी बीच टीम को एक और खुशखबरी मिली है। दरअसल सेमीफाइनल के मैच में वो अंपायर की छुट्टी हो गई जो भारत के लिए हमेशा अनलकी साबित होता है। जी हां, रिचर्ड कैटलबोरो भारत के मैच में अंपायरिंग करते नजर नहीं आएंगे। बता दें कि रिचर्ड कैटलबोरो आईसीसी के टॉप अंपायर में शामिल है, लेकिन वो टीम इंडिया के लिए काफी अनलकी साबित रहे। 2023 वर्ल्ड कप के फाइनल में भी रिचर्ड कैटलबोरो अंपायर की भूमिका में थे। 2019 के सेमीफाइनल में भी कैटलबोरो मैदान पर थे। चैंपियंस ट्रॉफी 2017 के फाइनल मुकाबले में भी इंग्लैंड के रिचर्ड कैटलबोरो मैदान पर अंपायर की भूमिका निभा रहे थे। यहां तक कि T वर्ल्ड कप के फाइनल में भी कैटलबोरो अंपायर थे। यही वजह है कि भारतीय फैंस का गुस्सा अब कैटलबोरो पर भड़कता आया है। लेकिन अब जब ये भारत के मैच में अंपायरिंग नहीं करेंगे तो भारतीय फैंस खुशी से फूले नहीं समा रहे। यकीन मानिए रोहित शर्मा ने भी राहत की सांस ली होगी। बता दें कि न्यूजीलैंड के क्रिस गफानी और ऑस्ट्रेलिया के रॉडनी टकर भारत और इंग्लैंड के बीच होने वाले टी विश्व कप के दूसरे सेमीफाइनल के लिए मैदानी अंपायर होंगे। अब देखना होगा कि क्या भारत को जब किस्मत का साथ मिल रहा है तो क्या इंग्लैंड को भारत पूरी तरीके से हरा पाएगा या नहीं। आपको क्या लगता है कमेंट में बताएँ।